एक बार की बात है, एक जंगल में चालाक और होशियार लोमडी रहती थी. उसकी चालाकियों ने उसे बागबानी में बड़ा माहिर बना दिया था. एक दिन, एक गाय के आस पास घूमते हुए लोमडी ने देखा कि एक पक्षी अपने अंडे रखने के लिए एक पेड़ की चाया में एक घोंसला बना रहा है. लोमडी को यह देखकर एक चालाक योजना आई. वह उस पक्षी के पास गई और उसे पूछा, हे मित्र, तुम इतनी मेहनत क्यों कर रहे हो? इस पेड़ पर यहां कोई फल नहीं है. फिर भी तुम इतने खिलाने के लिए क्यों तयार हो रहे हो? पक्षी ने उत्तर दिया, मैं इसे अपने अंडे को सुरक्षित रखने के लिए बना रहा हूँ. लोमडी ने चालाकी से कह वाह! यह तो एक बहुत ही बेवकूफ काम है. तुम इसे अब तक बना चुके हो. लेकिन तुम यहां कोई फल नहीं पाओगे.